नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सिबा ओनलाइन क्लासिस में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपसे ऐसी भरती के बारे में बात करने वाले हैं जो कि इंडियन आर्मी की भरती है और इंडियन आर्मी की इतिहास में ये भरती पहली बार निकली है तो दोस्तो यहां पर आपको बता देना चाहते हैं कि यह जो भरती है वो केवल ट्रेट्समेंगी है आपने दोस्तों इंडियन आर्मी में भर्तियां तो बहुत सनी होंगी लेकिन आपने ऐसी भर्तिय आज तक नहीं देखियोंगी जो केबल ट्रेट्समेंट की यहाँ पर दोस्तों सोल्जार जेनरल डूटी सोल्जार, टेक्निकल, कलर्क या फिर जितने भी पोस्ट होती है किसी की भर्तिया आज की वीडियो में हम डिसकस नहीं करने वाले है क्योंकि दोस्तों इंडियन आर्मी ने पहली बार अपने इतिहास में यह भर्तिय निकाली है अब यहां पर ट्रेट से मेरा मतलब दोस्तों यह है कि ट्रेट्समें में कौन-कौन से ट्रेट्समें भर्तिय निकली है जैसे दोस्तों ट्रेट्समें में बहुत सारी भर्तियों होते हैं चेफ होता है उसके बाध में दोस्तों बार बढर होता है IOOOOO होता है ठीक है Бहुत सारी ऐसे पोछ्ट होती है जो कि ट्रेडवैन के अंतरगत आते हैं तो आजकी इस वीडियो में हम आपके लिए इसी के बारे मों बताएंगे क्योंकि दोस्तों यह जो भरते निकली है ओनली ट्रेड मेन के भरती है तो आपके लिए बहुत बड़ा यह खुश खबरी है कि जो युवा ट्रेड्समेन में भरती होना चाहते है जिनके एज निकल चुकी है या भी किसी भी कारण से जिसके मान लीजी नंबर कम है मेरिट में ठीक है हाई स्कूल इंटरम में जिनके नंबर कम है तो वो भी ट्रेड्समेन की भरती देखते हैं तो उनके लिए दोस्तों बहुत बड़ी खबर है क्योंकि यह जो भरते निकली है ओनली ट्रेड्समेन के लिए है और बहुत बड़ी संख्या मैं आज तक आपके लिए नहीं बताया कि मैं कौन हूं और मैं क्या करता है। लेकिं दोस्तों मैंने सुचा कि आप लोगों को यह बात बताना जरूरी है। तब यह आपका मेरे पर बिशभास बनेगा। क्योंकि दोस्तों ऐसे क्या है कि आपने देखाए तो दोस्तो आपने देखा होगा अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखा हुआ है तो आपने खुद भी देखा होगा कि हमारे चैनल पर आपके लिए कभी भी गलत वीडियो की नोटिफिकेशन हमने आपको नहीं बताई होगी उसका कारण दोस्तों ये है कि मैं खुद आज तक मैंने एकार वीडियो में ये बताया है कि मैं डिफैंस में जॉब करता हूँ लेकिन आज मैं आपको एक्जेक्ट अपनी जॉब का नाम बताने वाला हूँ कि मैं किस में जॉब करता हूँ और अगर आपके लिए ये बात जूट लगे तो दोस्तो मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मैं कि मैं इतना कहना चाहूंगा कि मैं एक फॉजी हूँ और फॉजी कभी जूट नहीं बोलता ठीक है तो आज की इस वीडियो में दोस्तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मैं क्या हूँ मैं ये आपके लिए इसलिए बता रहा हूँ कि दोस्तो आपको हमारे चैनल पर बिश्वास करना ज़रूरी है अगर आप इंडिन आर्मी इंडिन एरफोर्स याफर किसी भी दिफेंस की जॉब में भरती होना चाहते हैं तो आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है तो दोस्तो चलिए फाइनल ये बता देता हूँ कि मैं कौन सी जॉब करता हूँ तो मैं हूँ दोस्तो इंडिन एरफोर्स में और इंडिन एरफोर्स में मेरी 10 साल सर्वेस हो चुकी है ठीक है और मैं हूँ दोस्तो ओफिसल स्टाफ में मतलब क्लर्क ठीक है तो दोस्तो आप हमारे चैनल को बेधिलख सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हम आपके लिए कभी गलत न्यूज नहीं देंगे तो आज की वीडियो काफी लंबी होने वाली है दोस्तो तो चलिए स्टाट करते हैं आज की वीडियो जिससे वीडियो ज्यादे लंबी नहों तो यहां पर हम दोस्तो इस समय हैं इंडियन आर्मी की ऑफिशल वेबसाइंड पर और यहां पर कर आप नीची स्क्रॉल करके आएंगे तो आप देखेंगे जे स्यू अबलिक ओर इन्ट्री वियू वहल पे क्लिक करेंगे view all पे click करने के बाद हम दोस्तों यहां पर जो भरती है उसकी notification सामने आ जाएगी आज मैं आपको इस भरती के बारे में बताने वाले है रिकूट्मेंट रैली notification फॉर सोलजर ट्रेट्समें ओलाम्स ठीक है आपने दोस्तों आज तक जो भी नोटिफिकेशन आर्मी में निकली है आपने आज तक नहीं देखा होगा कि ऑनली ट्रेड्मेंट के भरती निकली हुई है तो इस भरती के दोस्तों जो नोटिफिकेशन है उसको हम डाउनलोड कर लेते हैं और आपको अच्छे तरह से इसको बारे में हम बता जेते हैं ठीक है आप देख सकते हैं यहां पर दोस्तों केवल ट्रेट्समेंट और एट पास के लिए भरती निकली हुई है आप देख सकते हैं सोलजर ट्रेट्समेंट ट्रेट्समेंट भरती होती है यहाँ पर 10 पास में चेफ कम्यूटी, ड्रेसर, इस्टिवार्ड, वासरमेन, टेलर, सपोर्ट स्टाफ और एक्कुपमेंट रिप्यर ठीक है इन पदों पर दोस्तों भरती है उसके बाद में नेक्स्ट है एट पास के लिए इसमें हाउस कीपर और मैस कीपर की भरती ओनली होती है तो आज की इस वीडियो में हम दोनों ही बारे में आपको बिल्कुट डिटेल में बताने वाले हैं तो सबसे पहले ले लेते हैं जिसमें यह वाली पोस्ट पे भरती होने वाली है तो यहां पर दोस्तों आपकी age limit होने चाहिए यहां पर साड़े सत्रा साल से तेज साल और आपकी जो date of birth है वो 1 अक्टूबर 1997 से 1 अपरेल 2003 के बीच में होनी चाहिए इस भरती में सामिल होने के लिए आपको बन 77 cm height आपकी और 50 kg बेट होना चाहिए और chest आपका 77 cm होना चाहिए class 10 आपके simple pass होना चाहिए और इसमें एक सर्थ यह है दोस्तों कि आपको class 10 में किसी भी subject में 33% मार्ट से कम नहीं होने चाहिए अगर आपकी 33% मार्ट से कम हैं तो आप इस भरती में सामिल नहीं हो पाएंगे ठीक है उसके बाद में बात कर लेते हैं soldier tradesman 8th pass तो यहां पर दोस्तों ओली एक post के लिए भरती है मतलब vacancies बहुत सा जादा है लेकिन जो trade है वो ओली एक trade दी गई है housekeeper housekeeper में भरती होने के लिए आपको सारे 17 साल से 13 साल तक आपकी age limit होनी चाहेंगे एक October 1997 से एक April 2003 की बीच में आपकी जो है दोस्तों वो date of birth होनी चाहेंगे height आपकी 170 cm, date आपका 50 kg और chest आपका 77 cm होना चाहेंगे इस भरती में सामिल होने के लिए आपको only class 10th, sorry class 8th pass होना चाहेंगे और आपके 8th class में मतलब 8th class में 33% mark से कम नहीं होने चाहेंगे तो दोस्तों बहुत बड़ा मौका है यहाँ पर cable tradesman के भरती निकली बही है और आप अंदाजार लगा सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पर बहुत बड़ी संख्या में tradesman की भरती होने वाली है आप सभी को पता है कि इंडियन आर्मी कभी अपने जो vacancies होती हैं उनकी जानकरी नहीं देती है लेकिन दोस्तों मैं अपनी service को experience को धेर में पर रखती हूए आपको इतना बता सकता हूँ कि यह बहुत बड़ी बड़ी भरती है यहां पर बहुत बड़ी संख्या में भरती हो नहीं यह ट्रेट्सman की तो दोस्तों है और है बसी 對啊 requirement है उसके बारे में आपको बता दी अभी मैं आपको बता जाता हूं दोस्तों यहां पे इनके physical के बारे में इनका physical किस तरह से होगा आप सभी को पता ही है कि army का physical कैसे होता है लेकिन आपको एक बार revise कराना जरूरी है आप देख सकते हैं आप पर physical fitness test at rally site यह आपका दोस्तों जो है फिजिकल फिटनेश टेस्ट होगा रेली साइट पर ठीक है तो गुरूब बन और गुरूब टू में आपकी जो रेस होती है 1.6 km उसको आपको गुरूब बन और गुरूब टू में पास करना होता है गुरूब बन होता है दोस्तों अब अगर आपको फोटी एट मार्क्स दिये जाएंगे उसी तरह से दोस्तों अगर आप 10 लगाते हैं तो आपको 40 मार्क्स लगाते हैं तो आपको 33 मार्क्स और अगर आप 8 पुलब लगाते हैं तो आपको 27 मार्क्स साथ में आपको 21 और 6 पुलब से अगर आप लगाएंगे तो आपको 16 मार्क्स दिखे जाएंगे तो यह होगी आपका फिजिकल अभी दोस्तों हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि जो भरती है वो किस स्टेट के लिए नि से बढ़ते निकलius दोस्तों आर्मी रर्यत्मेली फॉस ओल्जें ट्रिट्समेंट कैटीकरी एट राएट रवतुलगरा राम इस्टेडियम रेवारी अवर्याना ठीक है अम्बाला内 2 जो भरती निकाली है वह रेवारी के अर्जटिक éénंगे एक रावतुला इस्टेडियम यम्नानगर, पंचकुला एंड चंडीगड यूटी और हर्याना ये जो दोस्तों डिस्टिक्स हैं और चंडीगड भी इसमें सामिल है इन डिस्टिक्स और स्टेट के रहने वाली जो बच्चे होंगे वो इस भरती में सामिल हो सकते हैं फ्रॉम 2 दिसंबर 2020 से 12 दिसंबर 2020 एट रावतुला राम स्टेडियम रेवारी हर्याना फोर सोल्जर ट्रेट्समेंन केटाइगरी ठीक है तो आपके दोस्तों इस भरती के लिए जो ओनलान रेजिस्टेशन होंगे वो 3 अक्टूबर 2020 से और 16 नॉमबर 2020 के बीच में स्टार्ट हो जाएंगे तो आज है दोस्तो एक अक्टूबर बंदब परसों से आपके जो है वो ओनलान रेजिस्टेशन स्टार्ट हो जाएंगे और आपकी जो रेजिस्टेड एमेल आइडी होगी इस पर आपके 17 नॉमबर से बाद में आपके एडमेंट काड आने शुरू हो जाएंगे तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तो वीडियो कैसे लगी कमिल्ट करके जरू बताएं अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने इस फोजी भाई के चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें और दोस्तो इस वीडियो के इतना वाइरल करें कि ये वीडियो वाइरल ही हो जाए तो चलिए दोस्तो कल फिर में लेंगे एक नई वीडियो साथ में तब तक लिए नमस्कार जहन जावारत